कोरोना के बाद ब्लैक फंगस यानी म्यूकरमाइकोसिस बीमारी बढ़ी है। Nagpur विभाग में 2000 से अधिक मरीज सामने आए हैं। इनमें से किसी की आंख खराब हुई तो किसी का जबड़ा निकालना पड़ा। भारी भरकम खर्च होने से कई परिवार की आर्थिक हालत खराब हो गई। शासकीय स्तर पर मरीजों को सुविधा मिलने के लिए शासकीय दंत महाविद्यालय व अस्पताल में post covid mucormycosis maxillofacial rehab centre तैयार किया गया है। इसमें पहला ऑपरेशन भी किया गया। मध्य भारत का यह पहला केंद्र होने की जानकारी महाविद्यालय के अधिष्ठाता डॉक्टर अभय दातारकर ने दी।
ब्लैक फंगस की नाक के साइनस के पास से शुरुआत होती है। नाक से दांत और फिर मस्तिष्क तक बीमारी फैलती है। फेफड़े और पेट से होते हुए आंतों में फंगस लगता है। उपचार के दौरान चेहरा विद्रुप हो जाता है, जिससे मरीजों की मानसिक स्थिति पर असर पड़ता है। इन मरीजों के पुनर्वास के लिए जबड़े का ऑपरेशन या कृत्रिम आंख लगाकर लगाना संभव है। जबड़ा निकाले जाने वाली मरीज का इम्प्लांट करने का खर्च करीब सवा लाख आता है। यही वजह है कि निर्धन मरीजों के लिए इलाज कराना मुश्किल हो जाता है। इसी समस्या को ध्यान में रखते हुए विभागीय आयुक्त प्राजक्ता लवंगारे वर्मा ने विदर्भ विकास सहायता निधि उपलब्ध कराने की तैयारी दिखाई। साथ ही दंत महाविद्यालय प्रशासन ने एक प्रस्ताव तैयार किया, इसे मंजूरी मिल गई। इसी निधन से मध्य भारत का पहला post covid mucormycosis maxillofacial rehab centre तैयार किया गया। शासकीय दंत महाविद्यालय में म्यूकरमाइकोसिस के 118 मरीज का उपचार किया गया। इसमें 60 मरीजों के जबड़े का ऑपरेशन किया गया। वहीं एम्स में 10 मरीजों का ऑपरेशन किया गया। कुल 70 म्यूकरमाइकोसिस मरीजों के पुनर्वास की तैयारी अस्पताल में की जा रही है। अगले छह महीने तक उपक्रम चलाया जाएगा। अस्पताल में सेंटर प्राथमिक स्वरूप में तैयार किया गया है। इसमें मरीजों के ऑपरेशन की भी शुरुआत हो गई है।